हेलो फ्रेंड्स, आज Hibiscus के एक ही पौधे में कई रंगों के फूल खिलाने के लिए मैं एक और बेहद आसान Grafting technique के बारे में आपको बताऊंगा, जिस Grafting technique का नाम है बार्क Grafting, जो कि बेहद आसान है और मैं Update भी आपको शो करूंगा। अगर आप यह वीडियो पूरा देखते हैं बिना स्किप किए तो आप भी इस आसान Grafting technique की मदद से एक ही पौधे में कई रंगों के फूल खिला पाएंगे। और अगर आपने कभी भी Grafting को ट्राई नहीं किया है तब भी आज की वीडियो का Grafting technique आपको ईजिली समझ में आएगा और आप भी Grafting कर पाएंगे। दोस्तों, Grafting करते समय यह Grafting process स्किप हो गया मुझसे, लेकिन मैं आपको एक डेमो में दिखा देता हूँ आपको यह Grafting कैसे करना है, जो कि डेमो में मुझे और भी क्लियर तरीके से दिखाने में आसानी होगी। आपको इसमें दो स्ट्रेट कट लगाकर बार्क को लूज कर लेना है और आप जो भी टूल्स यूज करते हैं या तो वो साफ़ होना चाहिए या फिर उसे आप हाइड्रोजन पेरोक्साइड से साफ़ कर लें। इसके बाद आपको जिस वैरायटी की Grafting करनी है उस वैरायटी के पौधे से आपको एक पतली सी शाखा लेकर उसे वी के शेप में छील लेना है। अगर आपको एक पौधे में अलग-अलग वैरायटी के कई रंगों की Grafting करनी है तो आपको उन्हीं अलग-अलग पौधे से एक-एक शाखा लेकर ग्राफ्ट करना है और रूट स्टॉक के लिए हमेशा आपको देसी Hibiscus का ही पौधा लेना है। दोस्तों, इस बार Grafting का सबसे बड़ा बेनिफिट यह है कि इसमें हमें Multiple grafting करने के लिए एक पौधे में कई सारे ब्रांच की भी ज़रूरत नहीं पड़ती और सारे ब्रांच को एक ही जगह ग्राफ्ट करने की वजह से सभी ब्रांच की ग्रोथ भी बराबर स्पीड से होती है, क्योंकि सभी ब्रांच में फूड की सप्लाई बराबर होती है और बार्क में नमी भी काफ़ी होती है। इस वजह से इस मेथड में सक्सेस रेट भी सबसे ज़्यादा आता है। और अगर आप ग्राफ्ट करने के लिए पेंसिल की थिकनेस की ब्रांच लेते हैं तो आपको इसी तरह से किसी रस्सी से बांधनी पड़ सकती है, लेकिन अगर आप पतली और सॉफ्ट ब्रांच लेते हैं तो सिर्फ प्लास्टिक से आपका काम चल जाएगा। इसे आपको टाइट ही बांधना है ताकि हमारा सिलेक्टेड ब्रांच बार्क में अच्छे से चिपक जाए और हमारी Grafting फेल ना हो। इसमें आपको साइन की लंबाई ज़्यादा नहीं रखनी है। मैंने यहाँ थोड़ा सा ज़्यादा लंबा ले लिया है, पर आप कोशिश कीजिएगा इसे थोड़ा सा छोटा लेने की। अब इसे प्लास्टिक से कवर करके फुल शेड में रख देंगे ताकि साइन में नमी बनी रहे। दोस्तों, ग्राफ्ट किए हुए मुझे दो सप्ताह से ज़्यादा हो गए हैं और अब इसमें पत्तियां भी आ चुकी है। तो इस प्लास्टिक को मैं रिमूव करके आपको दिखाता हूँ। अगर आप अभी मार्च में Grafting करते हैं तो इतनी पत्ती आने में एक महीने तक का समय भी लग सकता है, लेकिन बारिश में रिजल्ट फास्ट मिलता है और मेरी ये Grafting भी बारिश के सीज़न की ही है। अब इसे फुल सनलाइट में रखना है। इसके बाद ये दो महीने का Update है और ये काफ़ी हरा भरा भी हो गया है। अब मैं ग्राफ्टेड प्लास्टिक को रिमूव कर देता हूँ, फिर आपको ग्राफ्ट पोर्शन को दिखाता हूँ।
तो दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छे से दिख रहा होगा, हमने जो तीन ब्रांच को इसमें ग्राफ्ट किया था वो तीनों ही अब मजबूती से इसमें ग्राफ्ट हो चुका है। इसके बाद ये छः महीने का Update मैं आपको दिखा रहा हूँ। अभी इसमें एक Flower खिला हुआ है और इससे पहले मैंने आपके साथ जितनी भी Grafting की वीडियो शेयर की थी उसकी फ्लावरिंग Update के लिए मुझे काफ़ी कमेंट अभी भी आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, अभी फरवरी मार्च का महीना परमानेंट Flower प्लांट्स की हार्ड प्रूनिंग का बिल्कुल सही टाइम होता है और Hibiscus का Plant एक ऐसा Flower Plant है जिसे हार्ड प्रूनिंग काफ़ी पसंद होती है। इसकी प्रूनिंग करने पर यह काफ़ी घना हो जाता है, इसलिए मैंने अच्छी क्वांटिटी में Flower लेने के लिए अपने सभी मल्टीपल ग्राफ्टेड Hibiscus प्लांट्स की हार्ड प्रूनिंग कर दी है, क्योंकि अब मैं आगे फ्लावरिंग Update आपके साथ शेयर करूंगा तो आप सभी को भी काफ़ी मज़ा आएगा Update देखकर। इसके बाद ये सात महीने का Update है और इस Plant में भी आप देख सकते हैं इसकी भी मैंने हार्ड प्रूनिंग कर दी है और प्रून करने के बाद इसमें काफ़ी ज़्यादा न्यू न्यू शूट्स निकल कर आ रहे हैं, यानी इसमें आगे एक साथ तीन रंगों की फ्लावरिंग होगी तो एक साथ हमें तीन रंगों के कई सारे फ्लावर्स देखने को मिलेंगे। तो उम्मीद है दोस्तों आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। यह वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो इसी तरह की और भी बहुत सारी वीडियोस के लिए तुरंत इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। Thanks for watching.